Hello and welcome to 50th episode of knee pain relief series. I am Doctor Varun Wasil और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे best exercise and treatment for knee pain. अब वो knee pain चाहे आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस की वजह से है, चाहे पेटेलोफेमोरल सिंड्रोम की वजह से है, या आपकी पुरानी कोई इंजरी की वजह से है। अगर आपको नी के अंदर वाली साइड या पूरे नी के राउंड कहीं पे भी पेन हो रहा है तो उसमें सिंपल और ईजी एक्सरसाइज हम क्या कर सकते हैं ताकि हमारी नी की स्टेबिलिटी भी आ जाए, स्ट्रेंथ भी आ जाए और पेन भी कम हो जाए। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए चलते हैं अपनी फर्स्ट एक्सरसाइज की तरफ कि हमने सिंपली एक्सरसाइज करके कैसे knee pain को ठीक करना है। तो इस तरह से हमने नी को रख लेना है। मान लीजिए राइट नी में पेन हो रहा है तो इस तरह से हमने बैठ जाना है और इसको क्या करना है, इसको नीचे से पकड़ लेना है, इस तरह से होल्ड कर लेना है अपनी टिबिया को और हल्का सा उधर को पुश करके, यानी कि सामने की ओर पुश करके ट्रैक्शन देके हमने क्या करना है, इसको टिबिया को रोटेट करना है ऐसे। सबसे पहले ट्रैक्शन दिया होल्ड करके, उसके बाद एक बार इधर को रोटेट किया, उसके बाद हमने इसको होल्ड करना है 5 सेकेंड, फिर रिलैक्स कर देना है। फिर से आगे ट्रैक्शन दिया, रोटेट किया, पहले अंदर वाली साइड को, फिर हमने होल्ड किया, फिर रिलैक्स कर देना है। तो जिसको तो अंदर वाली साइड में पेन हो रहा है तो वो इस तरह से करेगा। अगर जिसको किसी को बाहर वाली साइड पेन हो रहा है तो वो क्या करेंगे, इस तरह से पकड़ के इसको ट्रैक्शन दिया और आउटर साइड पे रोटेट करेंगे। इस तरह से किया, ट्रैक्शन दिया तो आउटर साइड पे टिबिया को हल्का सा रोटेट करेंगे। तो ये मूवमेंट हमने करनी है, इसको रोटेशन बोलते हैं, टिबिया की रोटेशन है। जब हमारा ऑस्टियोआर्थराइटिस होता है तो टिबिया की इस तरफ रोटेशन करेंगे मीडियल साइड पे, या अगर किसी को लेटरल साइड पेन हो रहा है तो हमने सेम साइड उसकी रोटेशन करनी है। तो इस तरह रोटेशन करने से तो जो हमारा नी में है थोड़ा सा स्पेस इंक्रीज होता है, मैकेनो रिसेप्टर्स जो है वो स्टिमुलेट होते हैं। तो जितना भी हम इस तरह को मूवमेंट करेंगे तो उतना उसका जो पेन है वो कई बार रिलीफ होता है। तो इसको मूवमेंट करने के बाद अगर वो चल के देखें तो उसका थोड़ा सा पेन जो है वो कम हुआ होगा। तो अब चलते हैं अपनी सेकंड एक्सरसाइज की तरफ। तो इस तरह से हमने नी को रख लेना है और हमने पटेला को इस तरह से होल्ड कर लेना है, फ्रंट से हमने ऊपर से होल्ड कर लेना है और उसको क्या करना है, मीडियल साइड पे हमने लेके जाना है, यानी कि अंदर वाली साइड पे इस तरह से पुश करते हुए इसकी कम से कम हमने 10 to 20 repetitions करनी है। उसके बाद हमने क्या करना है, लेटरल साइड पे हमने सिर्फ थंब से अंदर वाली साइड से बाहर वाली साइड यानी कि उस साइड को लेके जाना है। ये भी हमने 10 to 20 repetitions करनी है। तो इस तरह जो पटेला की मूवमेंट करने से जो हल्की सी जो पटेला के ऊपर जो थोड़ी सी स्टिफनेस रहती है वो कम हो जाएगी, तो आपका सीढ़ी चढ़ना उतरना जो है वो कंफर्टेबल हो जाएगा। तो ये हमारी सिंपल सी थी सेकेंड एक्सरसाइज जो हमने पटेलर की मोबिलाइजेशन करनी है। अब चलते हैं अपनी थर्ड एक्सरसाइज की तरफ, जो थोड़ी सी स्टेबिलिटी लेके आएगी, स्ट्रेंथ लेके आएगी, वो है हमारी VMO exercise. तो अब चलते हैं अपनी थर्ड एक्सरसाइज की तरफ, जो है हमारी VMO exercise, जो हमारी नी की स्टेबिलिटी भी लेके आएगी और स्ट्रेंथ भी लेके आएगी, जिससे हमारा नी पे जो प्रेशर है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा, क्योंकि वो प्रेशर जो है वो मसल्स जो है वो स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे और जॉइंट पे स्ट्रेस कम पड़ेगा। पर उस पर जाने से पहले ये मैं आपको बता दूं कि कई लोग हमसे पूछते हैं कि नी पे कोई ऑइंटमेंट यूज़ कर सकते हैं, तो यह हमारा हॉर्स बाल्सम, ये मैंने आपको पहले भी एक वीडियो बनाया हुआ है जिसमें हमने बताया था इसके 3 पैक होते हैं। ये हमारा ट्रायल पैक, स्टार्टर पैक जो 35 ग्राम का है, इसके बाद होता है 130 ग्राम, उसके बाद होता है 250 ग्राम। तो जिसको जिस तरह की रिक्वायरमेंट है वो उस तरह से ट्राई करने के लिए भी ले सकता है, और जो ऑलरेडी ट्राई कर चुके हैं वो बड़ा पैक भी ले सकते हैं। तो नीचे लिखे नंबर पर जाके आप हमारे इसको ऑर्डर कर सकते हैं, WhatsApp message कीजिए और हम इसको आपको बता देंगे कि किस तरह से इसकी प्राइसिंग है और किस तरह से ये आपके डिलीवर हो जाएगा। तो इसको नीचे लिखे नंबर पर जाके आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। तो ये नी में काफ़ी लोग यूज़ कर सकते हैं, शोल्डर में यूज़ कर सकते हैं। इसका मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, वो जाके उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वो जाके आप देख सकते हैं। तो ऑइंटमेंट यूज़ करने के लिए ये अच्छा ऑइंटमेंट है, तो इसको आप यूज़ करके पेन को थोड़ा सा रिलीफ कर सकते हैं। तो अब चलते हैं अपनी थर्ड एक्सरसाइज की तरफ, जो VMO strengthening है। तो सबसे पहले हमने ये 1 kg का वेट कफ इसको अटैच कर लेना है अपने एंकल पे। तो एंकल वेट कफ 1 kg, 2 kg, जैसे आपको रिक्वायरमेंट होती है आप उस तरह से इसको यूज़ कर सकते हैं। उसको भी ऑर्डर करने के लिए वेट कफ को नीचे लिखे नंबर पे जाके आप ऑर्डर कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने 1 kg का वेट कफ टाई कर लेना है यहाँ पे। और ये जो है फोम रोलर, जो आपको पता ही है कि मल्टीपल जगह पे इसको यूज़ करते हैं हम फोम रोलर को, ये भी आप कॉम्बो में ऑर्डर को यूज़ कर सकते हैं। Foam roller with weight cuff, इसका कॉम्बो हमने ऑलरेडी बनाया हुआ है, तो वो आप यूज़ कर सकते हैं 1 kg और 2 kg के साथ। फोम रोलर के साथ और भी बहुत सारी एक्सरसाइज हैं, मैंने इसका वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है, तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तो VMO exercise करने में सबसे पहले लोग गलती क्या करते हैं, फोम रोलर को नी के नीचे रखते हैं, जो कि गलत है। इसको हमने हमेशा रखना है थाई के नीचे, ये बटक के बिल्कुल पास यहाँ पे जो थाई है वहां पे रखना है, इसको नी के नीचे नहीं रखना, क्योंकि जो नी है वो आपका फ्री होना चाहिए। नी के नीचे रखेंगे तो वो उठने में मुश्किल करेगा। अब इसमें क्या होता है कि जो लास्ट का 10 डिग्री होता है उसको स्ट्रॉन्ग करना बहुत ज़रूरी है, वहीं पे सारी स्टेबिलिटी टिकी है। क्योंकि जो नी रिप्लेसमेंट के पेशेंट होते हैं या कोई सर्जरी के पेशेंट होते हैं, उनका जो नी है वो फिक्स फ्लेक्शन में रह जाता है, थोड़ा सा मुड़ा हुआ रह जाता है, वो कभी पूरा सीधा नहीं हो पाता। तो सबसे पहला काम हमारा ये होता है कि नी को पूरा 0 डिग्री तक अचीव किया जाए, उसकी पूरी स्ट्रेट किया जाए उसको, तब जाके कोई एक्सरसाइज जो है वो आगे बढ़ाई जाए। तो पहला काम हमने यही करना है। तो इसलिए इसको थाई के नीचे रख लें, उसके बाद एंकल पे वेट कफ है। आपने अब इसमें क्या करना है, थाई को उठाना नहीं है, नी को उठाना नहीं है, सिर्फ लोअर लेग को ऐसे रेज करना है एंकल वाली साइड। आपने अपनी बॉडी को यही कमांड देनी कि जहां पे वेट बंधा है आप बस उस पोर्शन को उठाएंगे, बाकी सारा पोर्शन जो है वो रेस्ट करेगा फोम रोलर पे।
अब फोम रोलर रखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि यह रिजिड स्ट्रक्चर, ये दबेगा नहीं। अगर आप अपना कोई गोल पिलो रखते हैं या बाकी चीज़ें रखते हैं तो वो दब जाती है, बेड पे दब जाती है, तो वो उसकी जो एक्सरसाइज की इफेक्टिवनेस है वो कम हो जाती है। तो इसको हमने क्या करना है, यहाँ पे रखा हुआ है। अब देखिए दबेगा नहीं, सीधा का सीधा जो हमारा नी है वो उठ रहा है, अपना पूरा एंकल उठ रहा है। अब ये नी को स्ट्रेट कर लेना है, इसको हमने होल्ड करना है 10 सेकेंड्स, 5 to 10 seconds वो आप अपनी मर्जी से कर सकते हैं। इसकी आपने करनी है 20 रेपिटेशंस। तो जो लोग बिगिनर हैं, शुरू में कर रहे हैं, तो वो 10 रेपिटेशन से शुरू करें, फिर 15 तक पहुंचे, फिर 20 तक पहुंचे। तो इस तरह से हमने इसको उठाया, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, इस तरह होल्ड किया। आपने ये ध्यान रखना है कि आपने एंकल को ऐसे खींचने की ज़रूरत नहीं है, पैर को अपनी तरफ खींचने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ इसको रेज कीजिए, होल्ड कीजिए और अपनी एक्सरसाइज कंप्लीट कीजिए। तो ये थी हमारी स्टेबिलिटी की एक्सरसाइज। इससे बाद आपको लगेगा कि मेरे को थाई में इंप्रूवमेंट आई है, क्वाड्रिसेप्स मसल मेरा स्ट्रॉन्ग हुआ है। VMO muscle की दूसरी एक्सरसाइज कैसे है बिना रोलर के साथ, वो भी मैं आपको बता देता हूँ, जो कि हम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। वो बिना वेट कफ के भी वो हो सकती है, पर वेट कफ वाली जो है वो एडवांस लेवल की है, स्ट्रेंथ लेके आएगी। तो जो लोग एडवांस लेवल पे पहुंच चुके हैं वो ज़रूर करें। सेकंड में हमने क्या करना है, इस तरह से नी को टेढ़ा कर लेना है, ऐसे टेढ़ा कर लेना और ऐसे उठा लेना 30 डिग्री, 1 2 3 4 5। फिर से देखिए, हम सीधे हैं, नी को ऐसे टेढ़ा किया बाहर की ओर और ऐसे उठा लिया 30 डिग्री, 1 2 3 4 5। ये एक्सरसाइज भी नी के लिए बहुत अच्छी होती है, पटेलोफेमोरल सिंड्रोम के लिए भी अच्छी होती है। तो जितना VMO अच्छा है उतना आपकी जो नी की एक्सरसाइज है वो बेटर होती है। अब लास्ट एक्सरसाइज मैं आपको बता दूं, ये बॉल वाली आपको पता ही है सबको, इस तरह से हमने आइसोमेट्रिक करनी होती है। इसको हमने नी के नीचे रखना है। ये नी प्रेस बॉल है, ये काफ़ी लोग ऑर्डर कर चुके हैं और उसका यूज़ भी बहुत अच्छा कर रहे हैं। आपको भी अगर ये बॉल चाहिए तो हमारी वेबसाइट पे जाके, इसका कॉम्बो बना हुआ है सारा, foam roller, ball, knee pillow, resistance loop, इस सब कॉम्बो में आपको वेबसाइट पे मिल जाएगा। तो sukoon physical therapy की वेबसाइट पे जाके आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं, या आप वेट कफ और फोम रोलर अकेला अगर ऑर्डर करना है एक सिंपल एक्सरसाइज के लिए, तो वो आप हमारे नीचे लिखे नंबर पे जाके WhatsApp message करके उसको ऑर्डर कर सकते हैं। तो इस तरह क्या करना है, नी प्रेस बॉल में हमने नी के नीचे रख के, इसमें भी एंकल अपनी तरफ खींचने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ नी को प्रेस कीजिए ऐसे नीचे की ओर। और इसमें ऐसे नहीं करना कि बहुत ज़्यादा प्रेस कर लिया और इसको पेल्विस को भी उठा लिया, ऐसा बिल्कुल नहीं करना। सिंपल नी के नीचे प्रेस करना है ऐसे, 5 सेकंड होल्ड, इसमें एड़ी उठनी नहीं चाहिए आपकी। 1 2 3 4 5, रिलैक्स। और जब रिलैक्स करना है तो झटके से नहीं छोड़ना, आराम से प्रेस किया 1 2 3 4 5 और आराम से इसको छोड़ा। तो ये एक्सरसाइज जो है वो नी की क्वाड्रिसेप्स के लिए आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है। तो ये थी हमारी सिंपल सी एक्सरसाइज नी के लिए।
अब आप नी के लिए आपको मैंने बता दिया कि आप अल्ट्रासाउंड थेरेपी करवा सकते हैं जिसको ऑस्टियोआर्थराइटिस होता है। अल्ट्रासाउंड थेरेपी के साथ यहाँ पे IFT या टेंस होता है जो कि इन्फ्लामेशन को कम करने के काम आता है। तो फिजियोथेरेपी में हम ये दो चीज़ें साथ में करवा सकते हैं। अगर एक्यूट कंडीशन है, किसी को इंजरी हुई है या बहुत स्वेलिंग है, तो वो आइस पैक यूज़ कर सकते हैं नी के राउंड, नहीं तो हम हीटिंग पैड यूज़ करके अपनी एक्सरसाइज कर सकते हैं। तो ये थी हमारी सिंपल सी एक्सरसाइज और ट्रीटमेंट फॉर knee pain. इसको आप ज़रूर कीजिए, आपका knee pain डेफिनेटली कम होगा। आपको बाकी एक्सरसाइज knee pain की बताने के लिए मैं ऑलरेडी वीडियो काफ़ी बना चुका हूँ, तो इसके हर वीडियो में अलग अलग एक्सरसाइज के कॉम्बिनेशन होते हैं, तो उसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपको। वो सारी की सारी आप प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, हर जगह का वीडियो बना हुआ है, मिनिस्कस का, ACL injury का, पटेलोफिमोरल का, कॉन्ड्रोमलेशिया पटेला का, ऑस्टियोआर्थराइटिस का, वो सब जाके आप उसको देख सकते हैं अलग अलग से, और कॉम्बिनेशन आप एक्सरसाइज के अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, सबके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होते हैं और ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम है knee pain होना, तो जिसको भी शेयर करेंगे हर एज ग्रुप में उसको हेल्प करेगा। तो हमारा चैनल जो है उसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि इसका एक भी वीडियो मिस करने वाला नहीं है। और मुझसे 1-to-1 consult करने के लिए नीचे लिखे नंबर पर जाके आप कंसल्टेशन बुक कर सकते हैं। वो चार्जेबल है, उसकी फ़ीस होती है, तो उसको पे करके आप मुझसे 1-to-1 consult कर सकते हैं। तो इसको आप थोड़ा सा लंबा वेटिंग पीरियड होता है, तो पेशेंस रखिए। और कोई भी प्रोडक्ट ऑर्डर करना है तो हमारी वेबसाइट पे जाके, sukoon physical therapy की वेबसाइट पे जाके आप उसको ऑर्डर कर सकते हैं, या नीचे लिखे नंबर पे जाके भी WhatsApp message करके ऑर्डर कर सकते हैं। Have a nice day, take care of yourself.